दो रुपये का सिक्का रख दें इस जगह। दो रुपये का सिक्का छुपा के रख दें इस जगह। आपकी नौकरी में बढ़ोतरी होगी, आपकी किस्मत खुल जाएगी, आपका धन स्थान पूरित हो जाएगा, आपके पास पैसा ही पैसा आएगा, आप नोटों में खेल खेलने लगेंगे, ऐसा आपका सुख सौभाग्य जागृत होगा। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज का वीडियो पूरा देखना आपको प्रोसीजर समझने में आसानी होगी और ये आपको काम करना है, ए, कभी भी कर सकते हैं ये, लेकिन आज आप ये काम करते हैं तो आपको फ़ायदा मिलता है। पूर्ण चंद्र है और आज का मूलांक पाँच है, लेकिन आपको बता दूँ कि पाँच मूलांक होने से आप ये समझ लें कि चंद्रमा और जो बुध है उनकी परस्पर वैमनस्य है, उन दोनों की खतरनाक दुश्मनी है। चंद्रमा और बुध आपस में शत्रु हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आपको इस मौके पर कोई भी काम ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, हमने जो अंक आपको बताया है चौदह पंद्रह, वो पूर्ण रूप से सटीक अंक है और उस पर हमने वीडियो इसीलिए बनाई है कि वो आप आज के दिन दीवार पे लिख सकें तो आपको फ़ायदा हो सके। लेकिन इसी तरह से आज भी दो रुपये का सिक्का आपको बता रही हूँ। दो रुपये का सिक्का आपकी किस्मत को पलट सकता है और आपको दो नंबर का ही उपाय करना है। दो नंबर चंद्रमा का नंबर होता है और चंद्रमा का ही दिन है आज। तो ये आप और पूर्णिमा रात तक विद्यमान नहीं रहेगी, लेकिन पूर्णिमा के दो दिन बाद या चार पाँच दिन बाद तक चंद्रमा का पूरा प्रभाव रहता है। विशेष रूप से दूज का चाँद उत्तम माना गया है। तो आज आज कर लें या कल कर लें, आपको फ़ायदा मिलेगा, लेकिन आज करेंगे तो अधिक फ़ायदा मिलेगा क्योंकि चंद्रमा का जो मित्र है, प्रबल मित्र है, वो मंगल है और आज मंगल ही वार है, कल बुधवार है, उनके शत्रु का वार है। तो चंद्रमा और बुध की शत्रुता जग जाहिर है ज्योतिष शास्त्र में। तो आपको क्या करना है, दो रुपये का एक सिक्का लेना है और उसको चंद्रमा की रोशनी में रख देना है। आपको एक गिलास दूध लेना है और दूध में ये सिक्का डाल के रखना है। ऐसा व्यवस्था करें कि चंद्रमा की पूरी रोशनी उस पर व्याप्त हो जाए। और ये चंद चंद्रमा की रोशनी आप दो दिन तक ले लीजिए, मतलब दूज का चंद्रमा भी आज तो एक तो आज ले लीजिए और फिर आप ले लीजिए गुरुवार को एक बार और सिक्का दूध में, दूध चेंज कर सकते हैं वैसे आप, और दूध में थोड़ी सी हल्दी भी डाल दीजिए, गुरुवार का दिन है। तो चंद्रमा का अति मित्र है बृहस्पति और चंद्रमा का अति मित्र है मंगल। इन दोनों ही दिनों में आप दो का सिक्का दूध में रखते हैं तो आपको फ़ायदा मिलता है, क्योंकि दूध भी जो है चंद्रमा की ही वस्तु है। तो लॉजिक ढूंढिए। और ये गिलास आप लेते हैं चांदी का, तो चांदी चांदी चंद्रमा की वस्तु है पुनः। तो चांदी के गिलास में आप सिक्का डाल दीजिए या स्टील के गिलास में आप सिक्का डाल दीजिए या पीतल के गिलास में भी आप सिक्का डाल दीजिए। कांच का या प्लास्टिक का गिलास नहीं होना चाहिए। और उसको आप रखकर ओम सोम सोमाय नमः, ओम सोम सोमाय नमः का जाप एक माला कर लीजिए। और आपको बृहस्पति के मंत्र जपने हैं, श्री हरि के मंत्र जपने हैं, जो आप कोई भी जप सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ये मंत्र भी आप एक माला जप सकते हैं, आपको फ़ायदा मिलेगा। तो कुल मिला के दो रुपये का सिक्का कच्चे दूध में आपको रखना है, चांदी का बर्तन होना चाहिए, पूरी रात्रि चंद्रमा की रोशनी में रखिए और उस सिक्कों के, सिक्के को पुनः गुरुवार को रखिए, दूध चेंज कर सकते हैं, उसमें हल्दी भी डालिए और उसको फिर पहुंच कर आप पीले कपड़े में रखिए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। आप लाल कपड़ा भी ले सकते हैं, भूल कर भी आपको हरा कपड़ा नहीं लेना है, क्योंकि पुनः आपको बता दूं कि बुध और चंद्रमा की कोई मित्रता नहीं है, शत्रु हैं दोनों। और पीला वस्त्र इसलिए बोल रही हूँ कि बृहस्पति और चंद्रमा मित्र हैं, मंगल और चंद्रमा भी मित्र हैं, तो आप पीला कपड़ा ले सकते हैं, लाल कपड़ा ले सकते हैं, उस, उसकी एक पोटली बनाकर अपनी तिजोरी में रखिए, आपकी किस्मत में धन का आगमन बहाने मार मार के होगा। तो ये सिक्का आप रखिए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिए। आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल डॉक्टर Uma Shree को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए, ऑल पर क्लिक करिए। मैं डेली वीडियो डालती हूँ जो आपको फ़ायदा पहुँचा सकती है। Thank you so much.